ये है एक mirrorless camera, ये सोनी का एक mirrorless camera है। इसको mirrorless इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर जैसे हमने DSLR में दिखाया था वैसे इसके अंदर कोई मिरर नहीं होता। इसके अंदर अगर आप पीछे देखें, देखोगे तो सीधा आपको सेंसर दिखाई देता है। एक DSLR और mirrorless के बीच में क्या डिफरेंस है ये देखिए। DSLR जनरली बल्कि होता है, जबकि mirrorless जो होता है बहुत ही लाइट वेट होता है, ईजी टू यूज होता है। एट द सेम टाइम जैसे DSLR में जो टेक्नोलॉजी है और जो mirrorless में टेक्नोलॉजी है, क्योंकि ये नया टेक्नोलॉजी है तो इसमें लो लाइट कैपेबिलिटीज और वो सारे फीचर्स जो है वो थोड़ा एडवांस्ड होंगे, इसीलिए इसमें जो आपकी जो इमेज क्वालिटी है वो कंपैरेटिवली बेटर होने का चांसेस होता है। अगेन वो डिपेंड करता है कि आपका camera कौन सा है, आपका उसके सामने जो लेंसेज का क्वालिटी क्या है, ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स डिपेंड करता है। बट जनरली ये जो टेक्नोलॉजी है इससे भी नई टेक्नोलॉजी इस mirrorless camera के अंदर होता है। Mirrorless camera में क्या होता है, शटर रिलीज बटन यहाँ पे क्लिक करता है तो सीधा जो लाइट है शटर ओपन होता है और सेंसर के ऊपर अपना जो इमेज।